हाँ तो नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से study with Sunil Kumar YouTube channel पर आपका स्वागत है। तो आज मैं आपको बिहार का एक फेमस स्थान जिसको हम बोध गया के नाम से जानते हैं उसके बारे में मैं आपको बताता हूँ। बोध गया कहाँ है, कैसे जाएंगे और वहाँ पे क्या-क्या आपको दर्शन करने को मिलेगा। तो दोस्तों, बिहार की राजधानी पटना के दक्षिण पूर्व में लगभग 100 किलोमीटर दूर स्थित बोध गया है, जो गया जिले से सटा एक छोटा सा शहर है। बोध गया में बोधि पेड़ के नीचे तपस्या कर रहे गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। हाँ तो दोस्तों, गौतम बुद्ध को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी, ये बराबर परीक्षा में भी पूछे जाते हैं। तो वही बोधि वृक्ष के नीचे, तभी से यह स्थल जो है बौद्ध धर्म के अनुयायियों के लिए अत्यंत बहुत ही महत्वपूर्ण रहा है बोध गया। हाँ दोस्तों, तो यह बोध गया वही स्थान है जहाँ 531 ईसा पूर्व में कपिल वस्तु के राजकुमार सिद्धार्थ की बोधि वृक्ष के नीचे ज्ञान प्राप्त हुआ और वे इसके बाद सारे विश्व ने भगवान बुद्ध के नाम से जाने गए। तो यहाँ से ज्ञान प्राप्त करके उन्होंने अपने अनुयायियों को बौद्ध धर्म की दीक्षा दी। अभी भी यहाँ जो वृक्ष है, कहा जाता है कि वह मूल बोधि वृक्ष का ही अंग है। इस वृक्ष के चारों ओर एक चबूतरा है जिसे वज्रासन कहा जाता है। तो आप जैसे ही बोध गया जाएंगे तो बोधि मंदिर में आप जाएंगे तो ये बोधि वृक्ष आपको देखने के लिए मिलेंगे। आप जाएं और उस बोधि वृक्ष को जरूर देखें। महाबोधि मंदिर में भगवान बुद्ध की भूमि स्पर्श मुद्रा में एक सुंदर विशालकाय मूर्ति स्थापित है। कहते हैं कि भगवान बुद्ध यहाँ सात सप्ताह तक रहे। देश विदेश से आए हजारों बौद्ध अनुयायियों की हमेशा यहाँ भीड़ सी लगी रहती है। वे बोधि वृक्ष पर पवित्र धागों को बांधते हैं और मिट्टी के दीपक और अगरबत्ती जलाते हैं। प्रचलित मान्यताओं के अनुसार दीपक जलाने से व्यक्ति के पाप दूर होते हैं और इतना ही नहीं, उससे मुक्ति का मार्ग भी प्रशस्त होता है। बोधि मंदिर के आसपास तिब्बती, चीनी, जापानी, बर्मी और थाई बौद्ध मठ पूजा के अतिरिक्त श्रद्धालु के लिए ठहरने की पर्याप्त व्यवस्था है। बोध गया विश्व में बौद्ध अनुयायियों का एक बहुत ही बड़ा तीर्थ स्थान माना गया है और बहुत सारे बौद्ध अनुयायी यहाँ हमेशा आते रहते हैं और जितने भी बोध गया के होटल हैं सभी भरे रहते हैं बौद्ध अनुयायियों से। बोध गया बिहार के गया शहर से केवल 12 किलोमीटर की दूरी पर है। महाबोधि बिहार के अंदर 100 बौद्ध स्तूप है। इस बौद्ध विहार का वैभवपूर्ण इतिहास रहा है। बौद्ध धर्म की दीक्षा लेने के बाद सम्राट अशोक ने इस बौद्ध विहार की यात्रा की थी। उसने यहाँ एक बौद्ध विहार की स्थापना भी की थी। बाद में यहाँ एक मंदिर भी बनाया गया। समय समय पर इस मंदिर का जीर्णोद्धार होता रहा। सन 1860 में जब महान पुरातत्व शास्त्री कनिंघम ने इस स्थान को खोजा, तब इस मंदिर का निचला हिस्सा पूरी तरह से ध्वस्त हो चुका था। तब इस मंदिर की मरम्मत की गई और काफ़ी परिश्रम के बाद इसे पुरानी अवस्था में लाया गया। प्रत्येक वर्ष सदियों से यहाँ दस दिनों की शांति प्रार्थना पर्व मनाया जाता है। ये जितने भी आप फोटो देख रहे हैं, ये शांति पर्व का ही फोटो है, जिसमें भाग लेने के लिए विश्व के कोने-कोने से श्रद्धालु मन की शांति के लिए यहाँ आते हैं। कालचक्र पर्व के दिनों में तो यहाँ देशी विदेशी पर्यटकों की बहुत भीड़ हो जाती है और भीड़ से पटी रहती है। तो ये रहा बौद्ध धर्म बोध गया का इतिहास। आप आएँ और बोध गया को घूमें, देखें, बहुत ही अच्छा दर्शनीय स्थल है। हाँ, यदि अभी तक आप मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और इस वीडियो को लाइक करें और अधिक से अधिक शेयर करें ताकि आपको इसी तरह का वीडियो मिलते रहे। जैसे ही वीडियो अपलोड होगा आपको तुरंत नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और वीडियो के अधिक से अधिक आप शेयर करें, लाइक।